हेलो एब्रीवन वेलकम टू पॉब्लिक टेक्निकल स्टडी सो गाइच कभी-कभी आप के मन में यह सवाल जरूर जरूरेट कोता होगा कि एरक्रॉप्ट, हेलिकॉप्टर, सेटिलाइट सिस्टम, ट्रेन और फोटोकापी मसीन में कौन सी मोटर का यूज यानि उप्योग किय जाता है और कैसे कार करती है ओके तो यदि आप जानना चाहते हैं तो वीडियो को कम्प्लिट देखिए और आज किसी वीडियो में हम देखेंगे कि एरक्रॉप्ट, फोटोकापी मसीन और ट्रेन में कौन सी मोटर का यूज यानि उप्योग किया जाता है ओके तो नमबर व होता है हेलिकॉप्टर और सेटेलाइट सिस्टम में ब्रसलेस डीसी मोटर का यूज यानि उप्योग किया रहता है जिसे हम लोग स्वाड में बी यल्डीसी मोटर भी कहते हैं क्लियर हेलिकॉप्टर में भी ब्रसलेस डीसी मोटर का यूज किया रहता है जिसे हम लोग बी LDC motor क्या होती है BELDC motor इसके नाम सही पता चल जाता है कि AC motor जिसे में brush नहीं होते है मतलब brushless DC motor में brush नहीं होते है उसे हुशे हम लोग BLDC motor कहते हैं यानी brushless DC motor कहते हैm clear BLDC motor एक साधारण motor से बिल्कुल उल्टा कारी करती है मतलब brushless डी एक सिंपल मोटर से बिल्खूल रिवर्स में कार्व करती उल्टा कार्व करती है, कैसे देखी, PLDC मोटर में आर्मेचर फिक्स रहता है और मैगनेट मूब करता है, BLDC Motor में क्या होता है यानी rational DC Motor में क्या होता है कि armature fix रहता है और magnet move करता है मतलब जो aircraft helicopter और satellite system में motor का उपयोग की जाता है यानी use की जाता है nehmen brushless DC Motor उसका simple motor की अपरचा उसका सब्टेकर ँल्टा होता है कया सब्टेकर रहता है में suitzd में audiobook में compassionateycz करता है clear no no it looks me photocopy machine photocopy machine में itoid pole type motor का यूज किया ता यह photography machine होती है het peroctis machine 3 जिसे कहते है तो उसमें it model type motor का यूज यानि उप्योग किया आता है and torrecks मोटर क्या होते है Erdities Polynesians..? अज दिफ critical motor एक परकार का मसीन होती है सेड़ेट पोल टाइप मोटर एक प्रकार की मसीन होती है जिसका उपयोग यूज इलेक्टिकल एनर्जी को मेकैनिकल एनर्जी में कनवर्ट करने के लिए किया जाता है उके सेड़ेट पोल एक ऐसी मसीन होती है जिसका उपयोग इलेक्टिकल एनर्जी को मेकैनिकल एनर्जी म convert करने के लिए जाता है नमबर 3 नमबर 3 में है ट्रेन में 시oritी मोटर का उप्योंग यानि यंभिज किया जाता है लेकिन अब ज्यादा तक आज करो ट्रेन में DC Agreement motor के अस्थान पे थी फेज यासी मोटर का यूज किया जाता है तो ट्रेन में DC स्रीच की मोटर क्या पेच्छा अब ज्यादा तक आज कल 3-phase AC मोटर का उप्योग किया जाता है इस वीडियो को देखेने के लिए आपका बहुत बहुत धन्वाद मिलते हैं फिर किसी आने वाली नई इंट्रेस्टेड यूजपूल और बेरी बेरी इंपोर्टेंट वीडियो में तब तक के लिए जाएं थैंक्स फार वाचिंग